नमस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है पेट में मरोड उठने की समस्या से ज्यादातर लोग वाकिफ होते हैं पेट में मरोड का मतलब है पेट के किसी भी हिस्से में दर्द या एठन होना या फिर किसी भी तरह की पेट में संसनी होना पेट के मरोड में हलका, तेज या बार-बार आने जाने वाला दर्द हो सकता है पेट में मरोड के ज्यादतर लक्षन चिंता जनक नहीं होते हैं इसका असानी से पता चल जाता है और इलाज हो जाता है पर कभी-कभी पेट दर्द या पेट में मरोड किसी गंभीर बिमारी का संकेत भी हो सकता है पेट में मरोड के कई कारण हो सकते हैं ये अपच कब्स या पेट में वाइरस के कारण हो सकते हैं महिलाओं को मासिक धर्म के दोरान भी पेट में दर्द या मरोड हो सकते हैं आई अब इसके कारणों के बारे में थोड़ा जान लेते हैं ताकि पेट के दर्द को लेकर आपकी confusion दूर हो सके एक्सपर्ट का मानना है कि लूज मोशन के अलावा IBS यानि इरिटेबल बोल सिंड्रोम भी एक ऐसी समस्या होती है जो पेट में मरोड की वज़ा बनती है इसमें रोगी को बार बार इस बात का एसास होता रहता है कि उसे प्रेशर आ रहा है हालांकि ये सिर्फ एक फीलिंग ही होती है जबकि वास्ताव में व्यक्ति को प्रेशर नहीं आ रहा होता है इसमें कुछ तरह की खाने की चीजों को पचाने में मुश्किल होती है इस रोग से पिडित लोगों को मुखे रूप से पेट में दर्द के लक्षन होते है जो समानिता मलत्याक के बाद ठीक हो जाता है इस रोग में और भी लक्षन जैसे गैस, मतली या पेट में फुलाव भी हो सकते है इसका एक कारण गैस भी हो सकता है क्योंकि जिस खाने की चीज को शरीर पचा नहीं सकता है उसे जब छोटी आन्थ के बैक्टेरिया तोड़ते हैं तो आन्थ में गैस का दबाव बनता है गैस के इस दबाव के बढ़ने से पेट में दर्द या मरोड हो सकता है इस गैस के कारण पेट भूलना या ड़कार जैसी भी समस्याएं हो सकती है इसके साथ ही acid reflux भी इसका एक कारण हो सकता है इसमें कभी-कभी पेट के acid पीछे की तरफ चले जाते हैं और गले तक पहुँच जाते हैं जिस कारण से पेट में जलन और दर्द होता है acid reflux में पेट समंदी अन्य लक्षन जैसे फुलाव या मरोड भी हो सकते हैं इसके लावा कभ्ज भी इसका एक कारण बन सकता है कभ्ज में आतों में मल जमा हो जाते हैं और शरीर से बाहर नहीं निकलते हैं तब इस कारण से कॉलन में दबाव बढ़ जाता है इस दबाव की वज़ा से कब से पेट व्यक्ति के पेट में दर्द होने लगता है इसके साथ ही मासपेशियों में खिचाव या तनाव भी इसका एक कारण हो सकता है दरसल रोज के कामकाच्ट के दोरान किसी भी कारण से अगर पेट की मासपेशियों में चोट या खेचाव आ जाता है तो इस कारण से पेट में मरोड की शिकायत हो सकती है पेट की एकसरसाइस के कारण भी पेट की मासपेशियों में खेचाव हो सकता है इसके लावा मूत्र मार गया मूत्राश्य में संकर्मन भी इसका एक कारण हो सकता है मूत्र मार गया मूत्राश्य में बैक्टिरिया द्वारा संकर्मन के फैल जाने से भी पेट में मरोड की समस्या होती है इस परकार के संकर्मन होने से पेट के निचले हिस्से में फुलाव के अलावा दर्द वा दबाव का अनुभाव हो सकता है इसके लावा गैस्ट्रोई, सोफीजियल रिफ्लक्स डिसीज, पॉप्टिक अलसर, क्रोहन रोग भी पेट में मरोड का कारान हो सकते है अगर आपके पेट में भी इस तरह का दर्द उठता है तो जल अपने डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज को शुरू करवाएं फिलाल इस वीडियो में इतना ही अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल बोल्सकाई को सब्सक्राइब करें